बेटे को जन्म देने के 26 दिन बाद ही महिला ने दो और बचे जन्में 20 वर्षिया बांगलादेशी महिला ने एक बच्चे को जन्म देने के 26 दिन बाद ही जुडवाम बच्चों को जन्म देकर डॉक्टरों को हैरान कर दिया धाका की अकबारों की रिपोर्ट के मताबिक सहरशा उपजला की अरिफा सुल्ताना को 25 फरवरी को प्रेगनेंसी में कुछ जटेलताओं की वज़े से खुलना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में भरती कराया गया था कुछ घंटों के भीतर ही महिला ने नॉर्मल डिलीवरी से एक अपरे पक्व बच्चे को जन्म दिया बेटे को जन्म देने के बाद अरिफा अपने घर लोट गी लेकिन डॉक्टरों पध्यान महिला के दूसरे यूटेरेस में मौजूद एक अन्य बच्चे पर नहीं गया हॉस्पिटल की प्रमुक गायक नोलॉजिस्ट शीला पोदार ने बताया अरिफा को बिल्कुल महसूस नहीं हो रहा था कि उसके गर्ब में अभी भी जुडवां बचे हैं पहले बच्चे को जन्म देने के 26 दिन बाद 22 मार्च को वेर फिर से हॉस्पिटल लोटी डॉक्टर पोदार ने बताया एक अल्ट्रा साउंड से पता चला कि अरिफा के दो गर्बाशे हैं और हैरानी की बात यह रही कि उसने जुडवां बच्चों को जन्म दे दिया जुडवा बच्चों का जन्म सी सेक्षन सरजरी से हुआ जुडवा बच्चे में एक लड़का और एक लड़की है डॉक्टर पोदार ने बताया पहला बच्चा एक कोक में पल रहा था जबकि जुडवां दूसरी कोक में उन्होंने कहा कि यहां एक बेहत दुरलब मामला था इस से पहले उनके सामने ऐसा कोई मामला नहीं आया था मंगलवार को मा और तीनों बच्चों को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया सभी बच्चे स्वस्थ हैं जेसोर के मुखे सरकारी डॉक्टर दिली परोय ने कहा कि उन्होंने अपने 30 साल के लंबे मेडिकल करियर में इस तरह का मामला नहीं देखा उन्होंने खुलना मेडिकल कॉलेज पर भी सवाल खड़े करते हुए कहा कि डॉक्टरों को अरिफा की दूसरी प्रेगनेंसी का पहली बार में पता क्यूं नहीं जल पाया अरिफा के पती सुमन विश्वास ने कहा कि यह अल्लाह का चमतकार है कि सभी बच्चे स्वस्थ हैं मैं कोशिश करूँगा कि सभी बच्चों को खुश रख सकूँ सुल्ताना एक गरीब परिवार से आती हैं सुल्ताना ने कहा मुझे नहीं पता कि हम इतने कम पैसे में तीन बच्चों की परवरिश कैसे कर पाएंगे कई दुरलब मामलों में महिलाओं में दो यूटेरस विक्सित हो जाते हैं कर दो कर दोगिσимся गलेब दो सभावें कर दonentद दो सभावें ग tääलाना है कि अर्षार बच्चों की एनकते हैं का दो थाया सिर दो है